Become English champion YouTube channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। My name is Ankush और आज इस वीडियो में जो हम स्टोरी रीड करेंगे वो स्टोरी है अ King's Blunder, एक राजा की बहुत बड़ी गलती। और ये हमारी जो वीडियो है this is video number 400। तो ये जो अभी हम स्टोरीज रीड कर रहे हैं तो इससे पहले हम इंग्लिश को इम्प्रूव कर चुके हैं। हम इंग्लिश का ए टू जेड यानी कि बेसिक से एडवांस लेवल तक सारे कॉन्सेप्ट्स ऑलरेडी सीख चुके हैं। तो अगर आप भी सीखना चाहते हैं तो आप मेरे वन ईयर कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं इन माई ऐप। ऐप का नाम है बिकम English Champion. वहाँ पे मैंने आपको बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक इंग्लिश को सिखाया है। उसी के बाद हमने ये सारी स्टोरीज़ पढ़ना, एसेज लिखना शुरू किया है। तो आप भी अगर न्यू हैं या फिर आपको बहुत सारे डाउट्स होते हैं इंग्लिश को लेके, तो आप मेरे कोर्स को ज्वाइन करें, वहाँ से इंग्लिश को इम्प्रूव करें। टाइम वेस्ट मत करें अपना स्टोरी पढ़ पढ़ के या एसेज को पढ़ पढ़ के, बिकॉज कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला आपको ये सारी स्टोरीज़ पढ़ने के बाद, अगर आपको इंग्लिश नहीं आती तो। अगर आपको इंग्लिश आती है फिर आप स्टोरीज़ को रीड करते हैं तो आपको बहुत बेनिफिट होगा। ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से मैं आपको दावा करता हूँ। तो चलिए अब हम इस स्टोरी को रीड करते हैं और ऐप का लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या फिर आप प्ले स्टोर से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐप का नाम है बिकम English Champion. तो अब भी डाउनलोड कर लें और इंग्लिश को सीखना शुरू करें। तो चलिए अब हम स्टोरी को रीड करते हैं। This is video number 400। तो मैं आपके लिए word to word, line to line इनको पढ़ रहा हूँ, अपने पूरी कंसंट्रेशन के साथ इसको समझें। तो स्टोरी है अ King's Blunder, यानी कि एक राजा की बहुत बड़ी गलती। ब्लंडर का मतलब होता है बहुत बड़ी गलती। तो story goes like this. Prince Dasharatha, अब यहाँ दशरथा को मैं दशरथ रीड करूँगा, ठीक है। तो प्रिंस जो राजकुमार दशरथ है, और दशरथ कौन? The son of Aja and Indumati, Indumati और अजा का बेटा। और ये दोनों कौन थे? The king and queen of Kosala, Khosla के राजा और रानी। तो इनका बेटा prince Dasharatha was greatly loved, मतलब उससे बहुत प्रेम करते थे। कौन करते थे, किन के द्वारा किया जाता था? By the people of Ayodhya, Ayodhya के लोगों द्वारा। तो राजकुमार दशरथ को बहुत ज़्यादा प्रेम दिया जाता था अयोध्या के लोगों के द्वारा। So this is passive voice. और यहाँ पे ये जो लाइन है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये सारी लाइन एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रही है प्रिंस दशरथ के बारे में। तो आगे लिखा है the capital of Khosla, Khosla की राजधानी lay on the bank of the river Saryu, वो सरयू नदी के किनारे पर थी, बैंक पर थी। बैंक का मतलब होता है किनारा और ले मतलब वहाँ पे स्थित होना। तो कैपिटल जो थी खोसला की वो सरयू नदी के किनारे पर थी।
एंड और द नियर बाय फॉरेस्ट, और जो उसके आसपास का जंगल था, वर फील्ड, वो भरा हुआ था विद गेम, गेम से। यहाँ पे जो ये लेसन है, स्टोरी जो है, इसमें गेम का मतलब क्या है? Wild animals hunted for sport और फूड, मतलब वो जंगली जानवर जिनको या तो हंटिंग के लिए यूज़ किया जाता था, उनको मारा जाता था, या फिर खाने के लिए यूज़ किया जाता था, तो उसके लिए यूज़ किया गया है यहाँ पर गेम। तो जो खोसला की कैपिटल थी वो सरयू नदी के किनारे पर थी और उसका जो आसपास का एरिया था वो भरा हुआ था वाइल्ड एनिमल से, जिनको हंटिंग के लिए यूज़ करते थे या फूड के लिए। तो यहाँ पे वर्ड मीनिंग आप याद कर लें, वैसे तो कोई मुश्किल नहीं आया। ले का मतलब होता है पड़े हुए होना, या फिर यहाँ पे ले का मतलब होता है रखे हुए होना, लोकेशन होना। जैसे हम बोलते हैं ले डाउन, लाई डाउन बोलते हैं, यानी कि नीचे लेट जाओ, तो लाई की सेकंड फॉर्म ले, इसका मतलब यहाँ पे लोकेटेड, और बैंक का मतलब किनारा। बाकी आई थिंक अभी मुश्किल वर्ड अभी नहीं आए, आगे पढ़ते हैं। किंग अजा, जो अजा राजा था, ट्रेंड हिज सन, उसने अपने बेटे को ट्रेंड किया इन ऑल द आर्ट्स, सभी कलाओं में, नेसेसरी जो ज़रूरी थी, फॉर अ क्षत्रिय वॉरियर, एक क्षत्रिय योद्धा के लिए। तो क्षत्रिय में यहाँ पे के साइलेंट होगा, इसको क्षत्रिय ऐसे लिखा जाता है, और वॉरियर इज योद्धा। तो अजा राजा ने अपने बेटे को सभी कलाओं से जो भी ज़रूरी थे एक क्षत्रिय योद्धा के लिए, वो सभी में ट्रेंड किया। तो ट्रेन यहाँ पे है वर्ब, और ऑल दी आर्ट्स सभी कलाएं, नेसेसरी जो इम्पोर्टेंट हो, आवश्यक हो, और this is Kshatriya, warrior is योद्धा। The prince excelled in the arts, जो प्रिंस था राजकुमार, वो एक्सेल था, या एक्सेल मतलब होता है एक्सेप्शनली गुड होना, मतलब आ, हट के कुछ अलग ही, मतलब सबसे बढ़िया होना, एक्सेल, एक्सेल्ड था वो हर चीज़ में। तो prince excelled in the arts, वो सभी कलाओं में मतलब ज़बरदस्त था, बट लेकिन वॉज एक्सेप्शनली गुड, लेकिन कहीं ज़्यादा अच्छा था वो एट आर्चरी, आर्चरी में यानी कि तीरंदाजी में। तो आर्चरी बोलते हैं तीरंदाजी को, गुड के साथ एट का यूज़ होता है, और एक्सेप्शनली का मतलब होता है अपवाद रूप से। जैसे हम आ, कुछ ऐसे रूल्स होते हैं जिनका हमारे पास आंसर नहीं होता या फिर जिनका रूल बना ही नहीं है एक तरह से, तो उसको हम बोल देते हैं ये एक्सेप्शनल है, एक्सेप्शनल केस है, यानी कि हट के ही है, इस पे नियम लागू नहीं होते। तो उसी तरह से एक्सेप्शनली गुड था वो, बाकियों में तो अच्छा ही था लेकिन हट कुछ हट के ही था आर्चरी के अंदर। तो ये वर्ड आप याद कर लें, आप बता सकते हैं आप एक्सेप्शनली गुड किस चीज़ में है। और एक्सेल्ड मतलब निपुण होना, अच्छा होना काफ़ी। Dasharatha Dasharath was such a skillful archer जो दशरथ था, वो इतना स्किलफुल आर्चर था, तीरंदाज था कि he could bring down his prey कि वो अपने जो भी उसका शिकार है प्रे मतलब होता है शिकार पी आर ई वाई जो उसका शिकार था वो उसको गिरा देता था guided by only his sound केवल उसकी साउंड से, अपना जो भी प्रे है, शिकार जो है उसकी साउंड से उसको गिरा देता था वो। वन डे एक दिन दशरथा वेंट हंटिंग वो शिकार करने गया, दशरथ शिकार करने गया इन द फॉरेस्ट जंगल में। द नाइट फेल रात हो गई। The prince was unable to see और राजा देख नहीं पा रहा था बियॉन्ड अ फ्यू यार्ड्स कुछ कदमों के आगे। तो कुछ कदम ही देख पा रहा था, कुछ यार्ड्स के बाद उसको कुछ नहीं दिखाई दे रहा था बिकॉज़ नाइट फेल रात हो गई थी। सडनली ही हर्ड अचानक से उसने सुना द गर्गलिंग साउंड एक गर्गलिंग साउंड अब गड़गड़ाहट की जो साउंड होती है, जैसे पानी की एक आवाज़ आती है तो उसको बोलते हैं गर्गलिंग साउंड तो जब आप गरारे करते हैं तो उस टाइम भी एक आवाज़ आती है, उसको भी यही साउंड बोलते हैं गर्गलिंग साउंड तो अचानक से उसने गर्गलिंग साउंड सुनी। दशरथ थॉट अब दशरथ को लगा एन एलिफेंट केम की हाथी आया है टू द रिवर नदी के पास, कि एक हाथी नदी के पास आया है टू क्वेंच इट्स थर्स्ट अपनी प्यास बुझाने। तो क्वेंच का मतलब होता है बुझाना और क्वेंच थर्स्ट इज़ प्यास बुझाना। गर्गलिंग साउंड मतलब एक गड़गड़ाहट की आवाज़ पानी वाली उसको बोलते हैं। तो अब इसके बाद अब क्या हुआ? ही उसने स्विफ्टली अचानक से मतलब तेज़ी से पुल्ड आउट निकाला एन एरो एक धनुष सॉरी तीर, उसने तीर निकाला अचानक से। कहाँ से निकाला? फ्रॉम हिज क्वीवर अपने क्वीवर से। अब क्वीवर क्या होता है? जिसमें एरो रखते हैं, तीर रखते हैं पीठ पे टांगते हैं तो आपने देखा होगा तो उसको बोलते हैं क्वीवर। तो उसने अपने क्वीवर से एरो निकाला एंड और aimed at the the sounds direction जो साउंड की डायरेक्शन थी, उस दिशा में उसने निशाना लगाया। एम एट का मतलब होता है निशाना लगाना तो इसको भी आप याद कर लें एम के साथ एट का यूज़ होता है तो उसने साउंड की डायरेक्शन में निशाना लगाया। तो पुल आउट मतलब निकालना एरो मतलब तीर क्वीवर मतलब और तरकश भी बोलते हैं आई थिंक इसको जहाँ तक मुझे याद है, हिंदी में तरकश शायद। और स्विफ्टली मतलब तेज़ी से।
अब क्या हुआ, अब उसने तीर छोड़ दिया साउंड की डायरेक्शन में। The arrow aimed its prey, जो एरो था वो अपने शिकार पे जाके लगा। एंड और the prince Dasharath heard a cry, और दशरथ राजकुमार ने एक चीख सुनी। बट नॉट अ बीस्ट, एक लेकिन वो एक बीस्ट की आवाज़ नहीं थी, दानव की या किसी विशाल जानवर की आवाज़ नहीं थी। बीस्ट मतलब होता है दानव या कोई विशाल कोई चीज़ हो। It was the cry of a human, ये एक इंसान ह्यूमन बीइंग की क्राई थी इन एग्नी, पीड़ा में, दुख में। एग्नी, इसको एग्नी बोलते हैं। एग्नी का मतलब होता है होता है पीड़ा या बहुत कष्ट, और क्राई मतलब चीख। तो उसने सुनी एक चीख, तो वो चीख किसकी थी? एक ह्यूमन बीइंग बीइंग की जो दुख में चीख रहा था। फॉर अ मोमेंट, एक मोमेंट के लिए, कुछ क्षण के लिए, दशरथ वॉज स्टन्ड, वो आश्चर्यचकित हो गया। स्टन्ड मतलब आश्चर्यचकित। He ran towards the sound of agony, ये जो दुख दुख की जो साउंड आ रही थी उसकी तरफ वो भागा। ही सो, उसने देखा अ यंग बॉय, एक जवान लड़के को, लाइंग पड़े हुए ऑन द ग्राउंड, ज़मीन पर, एंड क्राइंग इन पेन, और रोते हुए दर्द में। क्यों रो रहा था? The arrow was in his chest, और एरो उसके छाती में थी इसीलिए। Dasharath went to the young boy, अब दशरथ उस जवान लड़के के पास गया एंड प्लीड हिम, और उससे माफ़ी मांगी, दया मांगी। When Shravan saw the king, जब श्रवण ने राजा को देखा, ही टोल्ड हिम, उसने उसको बताया, ओ किंग, ओ राजा, what wrong have I done to you, तो उसने उसको कहा कि मैंने तुम्हारे साथ क्या गलत किया है। Why did you need to take my life, तुम्हें मेरी मेरा जीवन लेने की क्या ज़रूरत थी। द प्रिंस नेल्ट डाउन, और जो अब राजकुमार था दशरथ, वो घुटनों पे बैठ गया, and drew the boy's head, और रख लिया उस लड़के के हेड को ऑन हिज लैप, अपनी अपने लैप में, मतलब अपनी गोद में। लैप बोलते हैं गोद में, तो लैप इज़ गोद, और नील की सेकंड फॉर्म नेल्ट मतलब घुटने के बल बैठना, और इसके अलावा प्ली मतलब माफ़ी मांगना, और एग्नी इज़ दुख, स्टर्नड इज़ आश्चर्यचकित, लाइंग इज़ पड़ा हुआ या लेटी हुई पोजीशन में कोई भी चीज़ हो, लाइंग। तो अब क्या हुआ, वो अपने घुटनों पे बैठा और उस लड़के का सिर अपने लैप में रख लिया। एंड सेड और कहा, ओ God what have I done, हे भगवान मैंने ये क्या किया है। श्रवण सेड, श्रवण ने फिर कहा, प्लीज़ डोंट वरी, चिंता मत करो। I came to take water, मैं यहाँ पानी लेने आया था फॉर माय पेरेंट्स, अपने माता पिता के लिए। दे आर थर्स्टी, वे प्यासे हैं। I am in severe pain, मैं बहुत ही ज़्यादा कष्ट में हूँ, पेन में हूँ। सीवियर मतलब होता है अत्यधिक, मतलब बहुत ही ज़्यादा। तो I am in severe pain, मैं बहुत ही ज़्यादा दुख में हूँ। Please pull out this arrow, इस एरो को कृपया करके बाहर निकालो। एंड टेक सम वाटर, और कुछ पानी ले जाओ टू माय पेरेंट्स, मेरे पेरेंट्स के पास। एंड टेल देम, और उनको बताओ द सैड न्यूज़, ये दुखी वाली, दुख भरी कहा खबर। The prince sadly removed the arrow, अब प्रिंस ने दुख, दुखीपन से रिमूव किया आ, उस एरो को बाहर निकाला। And went to Shravan's parents with water, और श्रवण के पेरेंट्स के पास चला गया पानी लेकर। He silently gave them to drink, उसने साइलेंटली चुपचाप से गेव दिया देम उनको टू ड्रिंक पानी पीने के लिए। विच दे रिफ्यूज्ड, जिसको उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया, मना कर दिया टू एक्सेप्ट, स्वीकार करने से। अब वो पानी दे रहा है लेकिन उसके माता पिता ने मना कर दिया। अनलेस, कब तक, जब तक नहीं लेंगे, unless the carrier revealed his identity, जब तक कि जो कैरियर है मतलब पानी को लाने वाला, जब तक वो खुलासा नहीं करता, रिवील नहीं करता अपनी पहचान का कि वो कौन है, तब तक उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया कि वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे पानी को। The parents had in fact, कह रहे जो पेरेंट्स थे वास्तव में, parents had grown suspicious of some foul play, तो जो पेरेंट्स थे वो भांप गए थे, उनको अंदाज़ा हो गया था। सस्पिशन का मतलब होता है शक होना, और सस्पिशियस ऑफ समथिंग किसी चीज़ का शक होना। तो वास्तव में ये जो इन फैक्ट है ये थोड़ा सा एम्फेसाइज कर रहा है, जो उसके पेरेंट्स थे वो भांप चुके थे किसी अन अप्रिय घटना के, आ, उसको शक हो गया था कि कुछ ना कुछ फाउल प्ले हुआ है, कुछ ना कुछ अनहोनी हुई है। तो यहाँ पे फाउल प्ले, फाउल आप समझते ही हैं, जैसे गेम्स में फाउल होते हैं, ऐसे फाउल प्ले मतलब कुछ ना कुछ अनहोनी या कुछ बुरी घटना। और सस्पिशियस मतलब होता है शक की, जिसको शक हो। और कैरियर इज लाने वाला, और रिवील मतलब खुलासा करना, साइलेंटली मतलब शांति से, और अनलेस तो ये बता ही रखा है, जब हम एक शर्त लगाते हैं तो अनलेस यूज़ करते हैं। तो अब क्या हुआ, देयर इंट्यूशन, जो उनका अंतर्ज्ञान था, उनकी जो अंतरात्मा थी, हैड वार्न्ड, वो उनको चेतावनी दे चुकी थी, दैम उनको, दैट की। तो यहाँ देयर किसके लिए यूज़ हो रहा है, श्रवण के माता पिता के लिए। तो जो उनका इंट्यूशन था, अंतर्ज्ञान था, अंदर की आवाज़ थी, दिल की आवाज़, तो वो उनको चेतावनी दे चुकी थी कि जो कैरियर है was not their real son, कि वो उनका असली बेटा नहीं है। He conveyed the message about the death of their son. तो फिर उस प्रिंस ने क्या किया, कन्वे किया, कन्वे मतलब उनको पहुंचा दिया, उसको बताया मैसेज उसके, उनके बेटे की डेथ का। Shravan's old and blind parents, Shravan के जो बुजुर्ग और ब्लाइंड पेरेंट्स थे, वर शॉक्ड, वो शॉक्ड हो गए, and were in utter grief, और बहुत ही ज़्यादा पीड़ा में वो चले गए। ग्रीफ मतलब होता है बहुत ज़्यादा दुख, और अटर मतलब और भी ज़्यादा, जिसको आप बता ही नहीं सकते हो। दे क्राइड आउट लाउड, वे ज़ोर ज़ोर से रोने लगे, एंड और टोल्ड द किंग, और राजा को कहा, टू टेक दैम, कि उनको लेकर जाएं, to the to their dead son, उनके मृत बेटे के पास। प्रिंस दशरथा कैरिड दैम, अब राजकुमार दशरथ उनको ले गया, ऑन हिज शोल्डर्स, अपने कंधों पर, टू द प्लेस, उस जगह पर, वेयर जहाँ श्रवण कुमार हैड डाइड, जहाँ वो मर गया था। जस्ट देन, और फिर, जस्ट देन मतलब और फिर, Shravan Kumar spoke to his parents, फिर श्रवण कुमार अपने पेरेंट्स से बोला, उसने उससे बात करी और क्या बोला, थ्रू माय सर्विसेज, अपनी सेवाओं से, टू यू मतलब आपकी सेवाओं से, I have attained a place in the heaven, मुझे स्वर्ग की प्राप्ति हो गई है। डोंट वरी अबाउट मी, मेरी चिंता मत करो। I shall wait for you, मैं आप दोनों का इंतज़ार करूँगा, you both, and provide my service to both of you, और अपनी सेवा दूंगा दोनों को, व्हेन जब, यू केम टू मी, आप मेरे पास आओगे। तो ये थे उसके श्रवण के वर्ड्स। श्रवण्स मदर, अब श्रवण की मदर एंड फादर बोथ दोनों, took a dip in the Saryu, उन्होंने सरयू में डुबकी लगाई। तो डिप मतलब होता है डुबकी लगाना, तो उन्होंने डुबकी लगाई सरयू नदी में। सून आफ्टर, उसके कुछ देर बाद, they died by their son side, फिर वो भी अपने बेटे के बगल में वो भी मर गए, बिकॉज ऑफ अनबियरेबल शॉक, क्योंकि इस असहनीय सदमे की वजह से। शॉक इज़ सदमा, अनबियरेबल इज़ जिसको सहन ना कर सके, असहनीय। तो इस असहनीय शौक की वजह से वो भी अपने बेटे के वहाँ के साथ मर गए। बट लेकिन बिफोर डाइंग, लेकिन मरने से पहले दे कर्स्ड दशरथा, उन्होंने दशरथ को श्राप दिया। कर्स मतलब होता है अभिशाप देना, श्राप देना। तो उन्होंने दशरथ को श्राप दे दिया मरने से पहले। और क्या बोला? जस्ट एज, जिस तरह से वी आर डाइंग, हम मर रहे हैं, because of our son's loss, हमारे बेटे की के खोने से हम मर रहे हैं, यू वुड ऑल्सो डाई, तुम भी मरोगे, वन डे, एक दिन, फॉर द सेम रीज़न, इसी कारण से, मतलब अपने बेटे के वियोग में। ओ प्रिंस, तो ए राजकुमार, तो बोला कि जिस तरह से हम आ, मर रहे हैं अपने बेटे के लॉस की वजह से, उसी तरह से तुम भी मरोगे सेम रीज़न से। देयर कर्स केम ट्रू, उनका जो ये अभिशाप था ये सच हुआ। एंड और प्रिंस दशरथ डाइड, और जो ये राजकुमार दशरथ था वो मर गया। व्हेन, जब Lord Ram was sent out, जब लॉर्ड राम को भेजा गया इन एग्जाइल, वनवास पर, for fourteen years to the forest, जंगल में चौदह साल। तो जब राम को चौदह साल के वनवास पर भेजा गया था तो उस टाइम दशरथ की पीछे से मृत्यु हो गई थी, तो वही जो कर्स मिला था उसकी वजह से। तो ये थी स्टोरी। आई होप कि आपको अब समझ में आया होगा कि दशरथ कौन था और दशरथ की मृत्यु कैसे हुई, दशरथ राम के पिता थे, श्रवण की स्टोरी कैसी थी, तो ये सारी चीज़ें। तो अनबीरेबल शॉक, असहनीय जो झटका लगता है, कर्स मतलब अभिशाप देना किसी को, और एग्जाइल मतलब होता है वनवास। और इसके अलावा आई थिंक इतने मुश्किल वर्ड तो इतने नहीं थे। अटेन मतलब हासिल करना, सर्विस मतलब सेवा, और अटर ग्रीफ, ग्रीफ मतलब बहुत ज़्यादा पीड़ा, दुख, और अटर ग्रीफ बहुत ही ज़्यादा। ब्लाइंड इज़ अंधा, और कन्वे द मैसेज, मैसेज देना किसी को, बताना, और इंट्यूशन मतलब अंदर की आवाज़, आत्मा की आवाज़, अंतर्ज्ञान। तो ये थे कुछ वर्ड्स जो यहाँ पे यूज़ हुए। तो स्टोरी आई होप ये आपको पसंद आई होगी। तो मैंने आपको पूरी स्टोरी पढ़ के दिखाई। तो यहाँ पे हमारी 400 वीडियोस कंप्लीट होती हैं। तो अगर आपको स्टेप बाय स्टेप इंग्लिश को सीखना है तो अभी आप मेरे ऐप को डाउनलोड कर लें, नीचे लिंक दे रखा है बिकम English Champion का, और या फिर डायरेक्ट प्ले स्टोर पे जाएं, टाइप करें बिकम English Champion और ऐप को डाउनलोड करें। और जो भी आईफोन यूज़र्स हैं उनको क्या करना है आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, तो मैं आपको स्टेप्स बता दूंगा कि आप आ, कैसे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you for giving your precious time. मिलते हैं अगली वीडियो में।